Good morning to all of you. आज का हमारा टॉपिक है alternation of generation in pteridophytes, अर्थात टेरिडोफाइट्स में पीढ़ी एकांतरण। सबसे पहले हम पढ़ेंगे पीढ़ी एकांतरण का अर्थ। जब पादप के जीवन चक्र में दो अलग-अलग प्रकार की पीढ़ियों का एकांतरण पाया जाता है तो उसे पीढ़ी एकांतरण कहते हैं। टेरिडोफाइट्स के जीवन चक्र में निम्न दो प्रकार की जनरेशन्स या पीढ़ियां पाई जाती है। नंबर वन, बीजाणुद्भिद पीढ़ी, स्पोरोफाइटिक जनरेशन। यह टेरिडोफाइट्स की जीवन चक्र की मुख्य पीढ़ी होती है। यह द्विगुणित, स्वतंत्र, स्वपोषी तथा जड़, तना एवं पत्तियों में विभेदित होती है। नंबर टू, युग्मकोद्भिद पीढ़ी, गेमेटोफाइटिक जनरेशन। चूंकि अपन पढ़ चुके हैं कि युग्मकोद्भिद पीढ़ी के पादप को प्रोथेलस भी कहा जाता है। यह पीढ़ी टेरिडोफाइट्स के जीवन चक्र की द्वितीयक पीढ़ी है। यह अगुणित, स्वतंत्र, स्वपोषी तथा जड़, तना एवं पत्तियों में विभेदित नहीं होती है। क्योंकि हम पहले पढ़ चुके हैं कि टेरिडोफाइट्स दो प्रकार के होते हैं, समबीजाण्विक टेरिडोफाइट्स और विषम बीजाण्विक टेरिडोफाइट्स। तो समबीजाण्विक और विषम बीजाण्विक दोनों प्रकार के टेरिडोफाइट्स के पीढ़ी एकांतरण में कुछ भिन्नता पाई जाती है। समबीजाण्विक टेरिडोफाइट्स का तात्पर्य होता है इन टेरिडोफाइट्स में बनने वाले सभी बीजाणु एक समान प्रकार के होते हैं। होमोस्पोरस या समबीजाण्विक टेरिडोफाइट्स का जीवन चक्र कुछ इस प्रकार होता है। इनमें मुख्य पादप स्पोरोफाइट या बीजाणुद्भिद होता है। इस पादप पर अनेक स्पोरेंजियम बीजाणुधानियाँ उत्पन्न होती है। इन बीजाणुधानियों में अनेक स्पोर मदर सेल बीजाणु मातृ कोशिकाओं का निर्माण होता है। बीजाणु मातृ कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा असंख्य स्पोर्स या बीजाणु बनते हैं। इन बीजाणुओं के अंकुरण से युग्मकोद्भिद पादप या प्रोथेलस का निर्माण होता है। प्रोथेलस पर reproductive organs, male reproductive organ antheridium और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आर्किगोनियम का निर्माण होता है। एंथ्रीडियम में एंथ्रोजोइड्स और आर्किगोनियम में एग का निर्माण होता है। एंथ्रोजोइड्स और एग के फ्यूजन या फर्टिलाइजेशन से जाइगोट का निर्माण होता है और जाइगोट में बार-बार विभाजन से एम्ब्रियो बनता है और एम्ब्रियो अंत में बीजाणुद्भिद पादप का निर्माण करता है। इस प्रकार टेरिडोफाइट्स में sporophyte, sporangium, spore mother cell, zygote, embryo ये सभी अवस्थाएँ स्पोरोफाइटिक जनरेशन को निरूपित करते हैं और spore, gametophyte, antheridium, archegonium, antherozoid, egg ये सभी गेमेटोफाइट जनरेशन को निरूपित करते हैं। इस प्रकार का पीढ़ी एकांतरण साइलोटम, लाइकोपोडियम, इक्विसीटम इत्यादि पादपों में पाया जाता है। अब हम पढ़ेंगे हिट्रोस्पोरस स्पीसीज में पीढ़ी एकांतरण। हिट्रोस्पोरस या विषम बीजाणु का अर्थ होता है इन पादपों में दो प्रकार के बीजाणु बनते हैं, लघु बीजाणु या माइक्रोस्पोर, गुरु बीजाणु या मेगास्पोर। इन पादपों में भी मुख्य पादप स्पोरोफाइट या बीजाणुद्भिद होता है। इस बीजाणुद्भिद पादप पर समबीजाणविक पादपों के विपरीत इनमें दो प्रकार के बीजाणुधानियाँ या स्पोरेंजिया बनती है, जिन्हें क्रमशः माइक्रोस्पोरेंजियम और मेगास्पोरेंजियम कहा जाता है। माइक्रोस्पोरेंजियम या लघु बीजाणुधानी में माइक्रोस्पोर मदर सेल और मेगास्पोरेंजियम या गुरु बीजाणुधानी में मेगास्पोर मदर सेल बनती है। माइक्रोस्पोर मदर सेल एवं मेगास्पोर मदर सेल में मियोसिस होता है, जिसके परिणाम स्वरूप माइक्रोस्पोर या लघु बीजाणु तथा मेगास्पोर या गुरु बीजाणु का निर्माण होता है। माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर का आगे जर्मिनेशन होता है। माइक्रोस्पोर के जर्मिनेशन से मेल गेमेटोफाइट या नर युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है और मेगास्पोर के जर्मिनेशन से फीमेल गेमेटोफाइट या मादा युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है। मेल गेमेटोफाइट पर मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एंथ्रीडियम का निर्माण होता है और फीमेल गेमेटोफाइट पर फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आर्किगोनियम का निर्माण होता है। एंथ्रीडियम में अनेक एंथ्रोजोइड्स बनते हैं और आर्किगोनियम में एग का निर्माण होता है। इसके पश्चात एग और एंथ्रोजोइड का फ्यूजन या फर्टिलाइजेशन होता है, जिसके परिणाम स्वरूप जाइगोट बनता है। जाइगोट में बार बार माइटोसिस की क्रिया द्वारा एम्ब्रियो बनता है और एम्ब्रियो अंत में पुनः स्पोरोफाइट या बीजाणुद्भिद पादप का निर्माण करता है। इस प्रकार विषम बीजाणुक जातियों में sporophyte, microsporangium, megasporangium, microspore mother cell, megaspore mother cell तथा जाइगोट, एम्ब्रियो आदि सभी स्पोरोफाइटिक जनरेशन को निरूपित करते हैं।
तथा microspore, megaspore, male gametophyte, female gametophyte, antheridium, archegonium, antherozoid, egg इत्यादि गेमेटोफाइटिक जनरेशन को निरूपित करते हैं। इस प्रकार का पीढ़ी एकांतरण सिलेजिनेला, मार्सिलिया इत्यादि पादपों में पाया जाता है। Thank you.